Water. आज हम पानी के बारे में जानेंगे। पानी हमारे लिए कितना ज़रूरी है ये तो आपको पता ही है कि हमें पीने के लिए चाहिए, उसके बिना हम सर्वाइव ही नहीं कर सकते, है ना, प्यास से मर जाएंगे। और जितने भी जानवर है दुनिया में उन सबको पानी चाहिए, यहाँ तक कि पेड़ पौधों को भी चाहिए। मतलब कि जो भी हम खाना चाहिए हमें पेड़ों को उगा के या पौधों को उगा के, उन सबको भी पानी चाहिए सर्वाइव करने के लिए। तो मतलब ये लाइफ को रखने में, सस्टेन करने में बहुत बड़ा हाथ निभाती है। और किस चीज के लिए चाहिए, कपड़े बर्तन ये सब भी तो धोना होता है, और भी बहुत तरह के काम होते हैं, है ना। ये देखिए कुएं की एक फोटो है, कुएं से निकाल के क्या कर रहे हैं, ये इंसान नहा रहा है तो कुछ कपड़ा धो रहे हैं, कोई बर्तन धो रहा है ना, कुछ पीने के लिए ले आ रहे हैं। अब कह रहे हैं कि बताइए कितने पानी की जरूरत पड़ती है हमें, how much water do we use. तो एक्टिविटी वन में यही चीज कह रहे हैं कि आप अपनी फैमिली का WATER कंजम्पशन जरा चेक करिए, अंदाजा लगाइए कि आपकी फैमिली एक दिन में कितना पानी पी जाती है, कितना ब्रश करने में खर्च करती है, कितना बात करने में खर्च करती है, कितना कपड़े धोने में, बर्तन धोने में, टॉयलेट में, फ्लोर क्लीन करने में और भी अदर एक्टिविटीज में कितना खर्च करती है, उसका अंदाजा लगाइए, उसे आप डिवाइड कर दिए कितने आपके फैमिली मेंबर्स हैं उनसे, तो ऑन एन एवरेज आपके पास आएगा कुछ दो सौ लीटर, ठीक है, इतना पानी एक इंसान यूज कर लेता है दिन भर में। अब बूझो के पास एक सवाल है कि इंडिया के अंदर बहुत सारे रीजन है, जैसे कि राजस्थान जैसी जगह पे क्या होता है, पानी की कमी हो सकती है, है ना, दिल्ली जैसी जगह में कमी हो सकती है, और कुछ जगह जो है जहाँ पे हरियाली वगैरह होगी वहां पर ज्यादा भी हो सकता है पानी। तो ऐसा होता है क्या, मतलब हर जगह पे जो इंसान रह रहे हैं उनको सेम अमाउंट ऑफ पानी मिल रहा है क्या, सबको इतनी प्रिविलेज मिल रही है कि दो सौ लीटर पानी खर्च कर सके? तो जवाब है बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जहाँ पे सूखा पड़ जाता है ना वहां पर तो दिन भर के दस लीटर पानी मिलना भी मुश्किल है एक इंसान को। तो पानी की बहुत कमी रहती है कुछ कुछ जगहों पे, और कुछ कुछ जगहों पे जहाँ पे बारिश होती है पहाड़ी इलाके, वहां पे पानी पानी है, है ना। कह रहे हैं कि पहेली कह रही है कि आपको दो ग्लास पानी की जरूरत पड़ती है हर एक पेज के लिए बुक के, ठीक है, मतलब अच्छा खासा पानी लगता है बुक या पेपर बनाने में। आगे देखिए बोल रहे हैं where do we get water from. पानी हमें बहुत सारी जगह से मिलता है, जैसे तालाब से मिल सकता है, नदियों से मिल सकता है, है ना, रिवर्स वगैरह से, पॉन्ड से, कुओं से, अंडरग्राउंड WATER मिल सकता है। यहाँ से हमें मिल सकता है वो सारा पानी जिसको हम यूज कर सकते हैं। और जो ऐसा पानी होता है जिसे हम यूज नहीं कर सकते उसको बोलते हैं समंदर का पानी, ओशन WATER, सी WATER, उसका हम यूज ही नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि वो पानी होता है खारा, उसमें नम, नमक की मात्रा बहुत ज्यादा होती है, उसे ना तो हम पी सकते हैं, वो जहरीला है हमारे लिए, और ना ही उससे कपड़े वगैरह धो सकते हैं क्योंकि उसमें झाग ही नहीं होता, ठीक है। अब देखिए बूझो जो है वो, अ, सोच रहे, सोच रहा है कि अगर हमें बहुत दूर जाना पड़े पानी लाने के लिए, है ना, मान लिया कि आपको दस लीटर पानी लाने के लिए एक किलोमीटर दूर चल के जाना पड़े और फिर दस लीटर पानी को लेकर आना पड़े अपने घर तक, तब भी आप क्या दो सौ लीटर पानी इस्तेमाल करेंगे डेली का? तो जवाब होगा बिल्कुल भी नहीं, है ना, वरना तो पूरा दिन लाने ले आने में ही लग जाएगा पानी को। तो हमारी WATER कंजम्पशन उस हिसाब से कम भी हो जाएगी। और ऐसे ही होता है बहुत सारे इलाकों में जहाँ पे पानी की कमी रहती है। अब देखिए अर्थ का जो है या फिर कहें तो ग्लोब का एक पूरी तस्वीर है जिसमें ज्यादातर हिस्सा ब्लू दिख रहा है। यहाँ तक कि टू थर्ड पार्ट जो है पूरे अर्थ का वो ब्लू कलर का दिखेगा आपको, पानी पानी दिखेगा। पर ये सारा पानी पीने लायक नहीं है, यहाँ तक कि किसी लायक नहीं है, ये नमकीन पानी है सारा, है ना। इसका बहुत ही छोटा सा अमाउंट ही हमारे लिए पीने के लिए अवेलेबल है, या फिर कहें तो हमारे इस्तेमाल के लिए अवेलेबल है, जिसे हम बोलते हैं रिवर्स का पानी, पॉन्ड्स का, लेक्स का और अंडरग्राउंड वाटर। आगे कह रहे हैं वाटर साइकिल के बारे में पढ़ेंगे थोड़ा सा। अब आप ये चीज देखिए कि आपने कभी कपड़े सुखाए होंगे, है ना, कभी ना कभी तो सुखाए होंगे, देखे होंगे सूखते हुए। वो सूख कैसे आते हैं, उसके अंदर का पानी कहाँ चले आता है? वो चले आता है हवा में। धू-, धूप उस पर पड़ती है, मतलब गर्मी थोड़ी सी पड़ती है और वो हवा में उड़ जाता है। तो यही चीज बड़े लेवल पे होती है। कहाँ कहाँ पे होती है? अ, सबसे ज्यादा बड़े लेवल पे होती है वो समुद्रों के अंदर। वो हम अभी देखेंगे, पहले एक्टिविटी 2 देख लीजिए एक बार जरा। कह रहे हैं कि एक जो है बर्तन में दो बर्तन लीजिए, दोनों बर्तनों में पानी भर दिए और एक को आप धूप में रख दिए और दूसरे को छांव में रख दिए। देखिएगा दोनों में सेम अमाउंट ऑफ पानी जो है कम हो रहा है, मतलब इवेपोरेट हो रहा है, हवा में उड़ रहा है पानी या नहीं? तो जवाब होगा नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जिसे आपने धूप में रखा होगा ना उसका पानी काफी हद तक कम हो गया होगा, वो हवा में उड़ गया होगा पानी। जिसे आपने छांव में रखा होगा वो ज्यादा पानी नहीं उड़ा होगा हवा में, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं इवेपोरेशन। जब धूप पड़े या फिर धूप ना भी पड़े, जब हवा में चले आता है ना पानी के बुलबुले उड़ उड़ के भाप बन के, तो उसी को बोलते हैं हम इवेपोरेशन। ये एक स्लो प्रोसेस है, आराम आराम से होता है ना। एक तो पानी को आप उबाल दिए अच्छे से गर्म वरम करके, तो क्या होगा, बहुत जल्दी से उड़ जाएगा हवा में पानी। एक होता है धूप की रोशनी से धीरे धीरे हवा में उड़ जाना पानी का, उसको बोलते हैं इवेपोरेशन। हमें आराम से दिखेगा नहीं, वो ऐसे आंखों से देखेंगे ना हम तो हमें दिखेगा नहीं कि पानी उड़ रहा है हवा में, पर 2-4 घंटे बाद हम देखते हैं तो क्या होता है, कपड़े सूख चुके होते हैं, पर हमें दिखते हैं क्या सूखते हुए? नहीं दिखता है ना। आगे देखिए बोलते हैं कि और कहाँ से होता है इवेपोरेशन। एक तो कपड़े सुखाए हमने, वहां से हुआ इवेपोरेशन। ये छोटे छोटे लेवल पे बता रहा हूँ, आगे समुद्र का लास्ट में बताऊंगा। बोल रहे हैं कि प्लांट्स जो हैं, प्लांट्स को आपने पढ़ा होगा चैप्टर 7 में, कैसे करते हैं वो पानी जमीन से खींच लेते हैं, अंडरग्राउंड वाटर जो है उनका प्लांट्स का जड़ों के जरिए कहाँ तक जाता है, उनके पत्तों तक जाता है, वहां पे वो फोटोसिंथेसिस करता है। करने के बाद क्या होता है, वो पानी बचा हुआ अपने स्टोमेटा से क्या कर देता है, अपने होल्स से जो होता है ना वो बाहर निकाल देता है पानी को, और वो इवेपोरेट हो जाता है बाहर निकल के पानी। उसको क्या बोलते हैं उस प्रोसेस को, ट्रांसपिरेशन। इससे जो है हर प्लांट जो है पानी हवा में छोड़ता है, उसी को जो है ये भी एक हमारा फोर, अ, सोर्स हो गया इवेपोरेशन का। अब बूझो सोच रहा है कि ये जो प्लांट्स है वो कितना पानी छोड़ते होंगे हवा में, तो जवाब है कि 1 किलोग्राम जितना जो गेहूं होता है ना, गेहूं की फसल, वो छोड़ती है लगभग 500 लीटर पानी। सोचिए 500 लीटर पानी सिर्फ 1 किलो गेहूं का जो होता है प्लांट वो छोड़ता है। तो सोचिए बड़े-बड़े खेत कितना पानी छोड़ते होंगे और पूरे दुनिया के प्लांट्स मिला के कितना पानी छोड़ते होंगे। बहुत बहुत बड़ा अमाउंट है। और ये तो कुछ भी नहीं, उसके कंपैरेटिवली जिसे हम ओशंस बोलते हैं, ओशंस या सी, उसमें तो अरबों लीटर पानी रोज के मामले में हवा में उड़ जाते हैं, इवेपोरेट हो जाते हैं। वो इतना सारा पानी कहाँ जाता है? तो जवाब है क्लाउड्स। क्लाउड्स बनते हैं इतने सारे पानी से। और क्लाउड जो है थोड़ा बहुत पानी नहीं इकट्ठा करते, वो बहुत बड़े अमाउंट में पानी इकट्ठा कर लेते हैं। इतने अमाउंट में कि हर साल सिर्फ इंडिया इंडिया में ऑलमोस्ट 2000 लाख करोड़ टन पानी जो है बारिश के जरिए आता है हमारे पास। इतना इतना ज्यादा क्लाउड पैदा होते हैं, सोचिए। आगे देखते हैं कि क्लाउड्स कैसे बनते हैं। अब बात तो कर लिया हमने, इवेपोरेट हो गया सारा पानी, इवेपोरेट हो गया, हवा में गया, हवा में जाने के बाद जाता कहाँ है वो? वापस जमीन पे ही आता है। कैसे आता है? पहले तो क्लाउड्स बन जाते हैं हवा में जाके। अब देखिए क्लाउड्स बनने के बारे में एक्टिविटी थ्री में बता रहे हैं। एक्टिविटी जो है ये वाली, ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, पता है क्यों? देखिए अभी बताता हूँ क्यों। कह रहे हैं कि एक ना ठंडे पानी का ग्लास ले लीजिए, काफी ठंडे पानी का ग्लास, ठीक है, वो लीजिए आप, उसको जो है बाहर जो है छोड़ दिए, ठीक है। ठंडे पानी करने के लिए इन्होंने क्या करा, आइस रख दिया पानी के अंदर ताकि ग्लास वो जो है ठंडा हो जाए। तो आप क्या देखेंगे कि बाहरी सतह पे, ग्लास के बाहरी सतह पे जहां पे कोई पानी नहीं है वहां पे ही पानी जमा हो रहा है। तो अब ये बाहर पानी कहाँ से आया सोचिए, ग्लास तो लीक कर नहीं रहा है, है ना, तो ये पानी बाहर कैसे आ गया? तो जवाब है कि हवा में पहले से ही पानी मौजूद था, पर जब बहुत ठंडक देखी ना पानी ने, हवा के पानी ने, तो एक जगह पे जाके कंडेंसेट हो गया, मतलब कि इकट्ठा हो गया एक जगह पे, कंडेंस हो गया, ठीक है। तो इकट्ठा होने के बाद हमें पानी दिख गया वहां पे, समझ गए। तो यही जो है जब बड़े अमाउंट में होता है आसमान में तो उसको हम बोल देते हैं क्लाउड्स। जो जितना भी हवा में होता है पानी के छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स या कहें तो बूंदे, वो जाकर इकट्ठा हो जाती हैं एक जगह पे, तो हमें दिखते हैं क्लाउड्स, है ना। और क्लाउड से जो है पानी फिर बड़ी बड़ी बूंदों में नीचे आकर गिरता है जमीन के ऊपर, ठीक है। अब आप समझ गए फॉर्मेशन कैसे होती है क्लाउड्स की, ये आपके लिए बहुत काम आने वाला है। आगे बोल रहा है, ये पहेली कह रही है कि ये आपने देखा होगा, ऑब्जर्व करा होगा, जब ठंड का टाइम होता है ना तो उसमें सुबह सुबह के टाइम जो भी लोहे की चीजें होती हैं या फिर कोई भी तरह की चीज जो है ना गीली हुई आती है, ठीक है। आमतौर पर हमें मेटल की चीजें ज्यादा दिखती हैं गीली होती हुई, तो गीली कैसे हुई आती हैं? इसीलिए क्योंकि ठंडक होती है उस टाइम में, सर्दी के टाइम पे, तो क्या होता है हवा का पानी कंडेंस हो जाता है, मतलब कि इकट्ठा हो जाता है एक जगह पे और हमें दिखने लगता है कि गीली हो गई वो चीज। ये चीज होती है पत्तों पे, घास वगैरह पे, सबके ऊपर जो है ना ओस की बूंदें आ जाती हैं। वो ओस की बूंदें कहाँ से आती हैं? वही इकट्ठा हो गई सारी हवा के अंदर से ड्रॉपलेट्स जो है पानी की, ठीक है। और जो कोहरा होता है वो कोहरा कहाँ से आया? कोहरा तो वही होता है कि जो पानी हुआ वो एक जगह पे कंडेंस हो गया है, बहुत सारा पानी, तो उसी को हमें कोहरा बोल देते हैं। कोहरे में आप अपना चलेंगे बहुत ज्यादा, टहलेंगे उसके अंदर बहुत ज्यादा, तो आपके कपड़े भी गीले हो जाएंगे। तो असल में क्या हो रहा होता है, वो जमीन के ऊपर ही एक तरह का क्लाउड फॉर्म हो गया होता है, है ना, एक तरह का क्लाउड ही फॉर्म हो गया होता है जमीन के ऊपर, क्योंकि जमीन का टेम्परेचर कम हो गया होता है, ठीक है। वैसे ही जब ऊंचाई पे आते हैं तो गर्मियों में भी हम क्या देखते हैं कि बहुत ऊंचाई पे ठंड होती है, तो वहां पर इकट्ठा हो जाता है बहुत सारा पानी के ड्रॉपलेट्स, तो उसे हम बादल कह देते हैं, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, आपको पता होना चाहिए ये कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से।
आगे देखिए क्या कह रहे हैं। बूझे के पास यही सवाल है जो मैंने अभी आपको जवाब दिया कि जो कोहरा दिखता है वो क्या होता है। मैंने बता दिया बादल ही होते हैं वो एक तरह के जो ज़मीन के आसपास रहते हैं। आगे बोल रहे हैं बैक टू दी ओशन, कह रहे हैं कि जो भी बारिश से पानी आता है ना वो वापस रिश्ता हुआ कहाँ चले जाता है, वापस समुद्रों में ही चले जाता है। कैसे चले जाता है? कहते हैं कि अगर पहाड़ों पे बारिश हुई तो पहाड़ों से ऐसे रिश्ता हुआ कहाँ जाएगा वो, नदियों में, नदियों में से रिश्ता हुआ कहाँ चले जाएगा, वापस ओशंस में। सारी नदियाँ जो भी निकलती हैं वो सब कहाँ जाके मिलती हैं, ओशंस में जाके मिल जाती हैं। और शुरू कहाँ से होती हैं, पहाड़ों से। और मान लीजिए पहाड़ों पे बारिश नहीं हुई, खेतों खलियानों में कहीं बारिश हुई, तो वो सारा कहाँ जाएगा, वो सब जमीन के अंदर सोख लिया जाएगा, जिसको हम बोलते हैं ग्राउंड वाटर। पानी के अंदर, पानी जो है जमीन के अंदर जाके सोख लिया जाएगा। इसी प्रोसेस को हम वाटर साइकिल भी कहते हैं। मतलब जहाँ से पानी शुरू हुआ वहीं पे आके वापस खत्म भी हो गया। मतलब समुंदर से पानी उड़ कर गया था, बादल बना था, वो बहता हुआ पहाड़ों से नदियों के तरीके से पहुँच गया समुंदर में ही। और देखिए आगे यहाँ पे क्या दिखा रखा है आपको, इसी वाटर साइकिल को दिखा रखा है। ये रहा समुंदर या लेक्स हो, रिवर हो, कुछ भी हो, है ना। यहाँ से उड़ता हुआ पानी इवेपोरेट होके क्या बना, बादल बन गया उड़कर। बादल बनने का दोबारा वहीं पे ही बस रस गया, कहीं और भी बरस गया, मान लीजिए जमीन पे बरसा या फिर पहाड़ों पे बरसा, तो रिस कर नदियों से कहाँ पहुँच गया, वापस समुंदर में। यही होता है आपका वाटर साइकिल। कहते हैं कि अगर बहुत ज्यादा रेनफॉल हो, हेवी रेनफॉल जिसे बोलते हैं, तो बहुत ज्यादा बारिश से क्या होगा बताइए, जाहिर सी बात है बाढ़ आ जाएगी। देखिए यहाँ बाढ़ आ गई है, इससे क्या होगा, ट्रांसपोर्ट ठप हो जाएँगे, लोगों के जो घर वगैरह है वो सब बह जाएँगे, बहुत सारे सामान का नुकसान हो सकता है, रोड कंस्ट्रक्शन इन सब का नुकसान होगा। साथ ही साथ जो खेत खलियान होंगे वो सब भी बह जाएँगे, सारी फसल खराब हो जाएगी, है ना। तो इससे बहुत बड़ी बहुत नुकसान हो सकता है। देखिए बह गए, हजारों लाखों लोग मरे जाते हैं कई बार बाढ़ से, है ना, जानवरों का भी नुकसान होता है। आगे कह रहे हैं कि अगर लंबे टाइम तक कहीं बारिश ना हो तो उसको हम बोलते हैं ड्राउट्स, मतलब सूखा। ठीक है, सूखा कब पड़ता है, जब कभी बारिश कम हो रही है कहीं पे, तो क्या होगा, जमीन में पानी सूख जाएगा, ग्राउंड वाटर। उससे क्या होगा, वहाँ के जो भी उग रहा होगा, कोई भी खेती वगैरह होगी या कोई भी प्लांट होगा, सबको पानी नहीं मिल पाएगा, वो भी सूख जाएँगे ना, वहाँ पे खाना बचा ना पानी बची। ठीक है, तो वहाँ पे सूखा ही रहेगा हमेशा, क्योंकि अब वही प्लांट्स वगैरह जो थे वो इवेपोरेट करते थे ना बहुत सारे पानी को, जिससे बादल बनता था, वो हो ही नहीं रहा वो पूरा प्रोसेस। ठीक है, तो ड्राउट्स हमारे लिए बहुत नुकसानदायक चीज है। आगे बोल रहे हैं कि हम पानी को बचा कैसे सकते हैं। ठीक है, पानी को बचाना क्यों जरूरी है ये भी समझ लिए। कहीं पे जहाँ पे पानी कम रहता है ना, वहाँ पे ऐसी ऐसी लाइनें लगी रहती हैं बहुत लंबी, देख रहे हैं बर्तन में बर्तन, ये सब किसी किसी इंसान के बर्तन है जो रखे हुए हैं लाइन में, सब लाइन में लगेंगे दो दो घंटे डेढ़ डेढ़ घंटे, और उसके बाद पानी ले आएँगे एक मटका या एक घड़ा जो भी है। सोचिए कितनी मुसीबत होती है पानी के लिए वहाँ पे। तो इसके लिए हमें पानी बचाना चाहिए, ठीक है, ताकि ऐसे लोगों को परेशान ना होना पड़े। हम जब कम इस्तेमाल करेंगे पानी तो ऐसी जगहों पर भी पहुँच पाएगा पानी आसानी से। पानी बचाने का सबसे आसान तरीका है रेन वाटर हार्वेस्टिंग। हार्वेस्टिंग मतलब बचाना उसको, है ना। कैसे बचा के रखेंगे हम?
यहाँ पे देखिए छत है, छत को ऐसा बना दिया गया है कि यहाँ पे जब भी बारिश हो तो बारिश का पानी ऐसे रिश्ता हुआ कहाँ चले आएगा, इसके टैंक में, स्टोरेज टैंक में चले आएगा। जब भी जरूरत पड़ेगी यहाँ से खींच कर निकाल लेंगे, इस्तेमाल कर लेंगे, है ना। इसी को बोलते हैं रेन वाटर हार्वेस्टिंग। और ये खास तौर से था रूफ टॉप हार्वेस्टिंग, है ना, रूफ के ऊपर बना दिया था ये जगह। आगे भी बहुत सारे तरीके हो सकते हैं ना, रोड के आसपास में बहुत सारे गड्ढे खोद सकते हैं, वहां पे जमा हो जाएगा पानी जो भी बारिश से होगा, फिर बाद में उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे कुछ keywords हैं, इन keywords में ज्यादातर तो मैं आपको बता ही चुका हूँ। ड्राउट्स बोलते हैं सूखे को, है ना, और फ्लड बोलते हैं बाढ़ को, हेल बोलते हैं बर्फ के गोले को, और स्नो भी उसी को बोलते हैं। बाकी सब रिवाइज कर लिएगा, यहीं पे चैप्टर खत्म होता है आपका।